एलो है एलो तो मिरे नाम है नविद और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला ओपिन करने के बाद सबसे पहले आपको यहां थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है इमेज साइज में आना है और यहां पर अपना इमेज यह सेलेक्ट कर देना है यूटूब थमनेल ओके कर देंगे उसके बाद बैक्ग्राउंड आप देख लिए जो आपको पसंदा है मुझे य लग रहा बिगड़ गया फिर से मैंने यूटूब थमनेले लिया ठीक है अब सबसे पहले हम इस पर क्लिक करेंगे यहां न्यूट टेक्स पर और इसे यहां से डिलेट कर देंगे अब हम यहां पर सबसे अगर आपके पाद कोई पूर्ट वगरार बैक्ग्राउंड के है तो मैंस यहां लिख लेता हूं सिंपली आप मेक एजडी सबसे पहले के यह पहले कलर मैं यहां से सेट करता हूं कलर में मैं ले लेता हूं इसे यलो कलर यलो कलर ठीक है यहां सेलेक्ट कर दिया अब इसे बड़ा कर ले रहे हैं इसे यहां लगा देंगे उसके बाद फॉंट में आएंगे और जो भी आपको ठीक लगे आप वो लगा लीजिए मुझे यहां पर यही ठीक लगता है डेस मुझे यहां ज्यादा बैटर लगता मैं डेस यूज करता हूं से यहां ले लेंगे इसके बाद हम तुड़ा नीचे आएंगे और इस ट्रूप को अन कर देंगे और उसके बाद शडाउ को भी आन कर देंगे और फिर इना शडाउ को भी आन कर देंगे तो एक्रिक्टा लगता है ठीक है यह हो गया थोड़ा से साइज में बड़ा कर ले रहे हैं अब हम दूसरा लेते हैं यहां पर थमनेल इसे भी हम कलर दे देंगे यलो और पॉंट देंगे से डेज और इसका हम अगर बैक्राउंड खोल देंगे इसमें बैक्राउंड लगा देंगे तो यह ज्यादा अच्छा लगेगा जैसे मैं दिखाता हूं अभी कर दो इसे एनेबल कर दिया है यहां से और पीछे रेड ले लिए तो इस जाधा एक्रेक्टिव लगने लगता है इससे तो आप मर्जी है आपके अगर आप चाहँ से ले सकते हैं और नहीं यहां से इसे देंड कर देंगे और नीचे आके स्ट्रोक इसका भी आउन कर देंगे और श और यहां पर नियू टेक्स एक्ट कर देंगे अजया कि मूबाई ठीक है प्रॉट है उन्द कर देंगे और इस पर सबसे पहले से कलर देंगे यल्लू अ इसका थोड़ा बढ़ाएंगे का पांट देंगे इसे इस प्रोक इसका हम अन कर देंगे अब मुझे यहां पर जैसे मान लीजे कोई पोटो मैं यहां पर यहां पर क्लिक करके यूज इमेज फ्रॉम गैलरी पर जाके एक इमेज भी यूज कर सकता हूं यहां पर जैसे के मैं लिटीट लीज को लिया हूं यहां पर इमेज भी ले लिया है और इमेज का साइज साइज फोड़ा एकजस्ट पर्दूहाँ कि अब अब आपको साथ ना एपने इस परते यहां ठाप बच मैं आपको यह सी चीज बताऊंगा जिसे एक ही क्लिक में बैक्रांग फसंद अब इसके हम आएंगे इधर फोटो पर थोड़ी आउट लाइन देंगे अब इसे एक्सपोर्ट करने के लिए सेफ करने के लिए थी डॉट पर क्लिक करेंगे एक्सपोर्ट इमेज पर क्लिक करेंगे और यहां से सेव टू गैलरी कर देंगे अब यह सेव हो गया अब मैं आपको बताता हूं कि आप अपने फोटो का बैडरोंड कैसे डिलीट कर सकते हैं आप अपने फोन रा कोई भी ब्राउजर खोल लेजिए मैंने क्रोंग खोला और गूगल पर मैं सर्च करता हूँ और यहां आने के बाद अपलोड करेंगे और अपका कोई भी फोटो यहां पर अपलोड कर देना जैसी कि मान लेजिए मैं यहां भी कोई फोटो देता हूँ से ग्राउज में आकर यह पब्जी का ले लेते हैं यहां पर अपलोड हो रहा है इसका प्रोसेशन चल रहा है कुछ ने करना होगा यह आटोमेटिक खुदी बैग्राउंड रिमूव हो जाएगा इस पर से अब आप देखिए यह बैग्राउंड रिमूव हो चुका है और अब यहां से डाउनलोड के आप्शिन्स पर क्लिक करना है और यह डाउनलोड हो जाएगा आपके फोन में यह हो गया सेव देख सके हैं आप हो गया इसका बैग्राउंड रिमूव अब उम्मेद करता हूं दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना शेयर करना और चैनल को सब्स्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस करते ना ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती र